What's going on everyone, welcome back to my channel Chat Cricket with Sufiyan. और आज सबसे पहले मैं आपको ये वीडियो शुरू होने से पहले थोड़ा सा अपने बारे में बता देना चाहता हूँ। मेरी फैमिली में काफ़ी सारे लोग जो है वो कोविड पॉजिटिव हो गए थे और अब वो ठीक हैं और उम्मीद करता हूँ कि आपकी फैमिली में भी सब लोग ठीक होंगे। तो काफ़ी टफ टाइम से नेशन यहाँ पर गुजरा है और जैसे कि आप जानते हो कि आईपीएल भी सस्पेंड हो गया था और आईपीएल के दौरान भी काफ़ी सारी चीज़ों में मैं बिजी था। आप लोग में से भी काफ़ी सारे लोगों के घरों में ऐसी ट्रेजेडी हुई होगी। सो मेक श्योर कि आप अभी भी प्रिकॉशंस रखें अब, क्योंकि धीरे धीरे लॉकडाउन हट रहा है। पता नहीं आपके शहर में क्या सीन है, लेकिन यहाँ लखनऊ में तो अब लॉकडाउन खुल गया है और बाजार भी खुल रहे हैं। So make sure you take all necessary precautions and stay safe and let's talk about cricket now. तो जब से ये खबर आई थी कि Sri Lanka के टूर पे india की एक जूनियर टीम जाएगी और वहां पर कोई नया कप्तान होगा, तब से इंडियन क्रिकेट फैंस काफी ज्यादा एक्साइटेड थे इस सीरीज के लिए। अब कुछ ही दिन पहले जो है वो सीरीज का शेड्यूल भी रिलीज हो गया है। तेरह तारीख से ये सीरीज शुरू है। पहले वनडे सीरीज होगी तीन मैचों की और फिर तीन टी ट्वेंटी मैचेस की सीरीज खेली जाएगी। उसमें अब गौर करने वाली बात यह है कि जो Team India है वो यहां से जाएगी और दस दिन का क्वारंटाइन तकरीबन करेगी Sri Lanka में। यानी कि अगर आपको टीम अनाउंस करनी है तो आपको पंद्रह सोलह को यहां पर टीम अनाउंस होती हुई दिख जाएगी और फिर वो बिल्कुल जुलाई की शुरुआत में ही एक या दो से जुलाई तक वो यहां से रवाना हो जाएंगे और फिर Sri Lanka में जाकर क्वारंटाइन होंगे, क्योंकि फिर आपको कम से कम दो दिन तो प्रैक्टिस के वहां पर चाहिए ही होंगे। लेकिन जो बड़ी खबर आई है वो ये है कि Sri Lanka एक बहुत बड़ा कंटिंजेंट जाएगा इंडियन प्लेयर्स का। चौबीस खिलाड़ी Sri Lanka जाएंगे, यानी कि वो प्लेयर्स, वो सीनियर प्लेयर्स जो इंग्लैंड नहीं गए हैं, जैसे शिखर धवन, जैसे भुवनेश्वर कुमार, जैसे आपके हार्दिक पांड्या, वो Sri Lanka जाएंगे। और उनके साथ साथ ढेर सारे युवा खिलाड़ी जैसे पृथ्वी शॉ, जैसे देवदत्त पाडिकल, ये सारे प्लेयर्स भी आपको Sri Lanka जाएंगे। लेकिन मेरे हिसाब से ये Sri Lanka का जो टूर है उन प्लेयरों के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा जो पहले जिनको Team India में मौका मिला लेकिन वो उस मौके को भुना नहीं पाए। उनमें से कुछ को इस सीरीज में जरूर मौका मिलेगा, जैसे आपके संजू सैमसन होंगे वहां पर, कुलदीप यादव वहां पर हो सकते हैं, खलील अहमद वहां पर हो सकते हैं, और भी दो चार प्लेयर हैं जो वहां पर आपको होंगे, और राहुल तेवतिया भी वहां पर होंगे जिनको अभी तक मौका नहीं मिला है, तो वो भी ऑलराउंडर में अपनी जगह सीमेंट करने को देखेंगे, क्योंकि उनको वहां पर इस वजह से बाहर रखा गया था Team India से क्योंकि उनकी फिटनेस के इश्यूज थे। तो ये प्लेयर भले ही इस बार वर्ल्ड टी ट्वेंटी में ना खेले, लेकिन फ्यूचर के लिए अगर आज यहां पर ये अच्छा खेलेंगे तो फ्यूचर में भी इनको मौका जो है वो मिलेगा। अब अगर मैं अपने चौबीस खिलाड़ियों की स्क्वाड बताऊं तो मेरी स्क्वाड में यहां पर शिखर धवन, पृथ्वी शॉ, देवदत्त पाडिकल, सूर्य कुमार यादव, ईशान किशन, संजू सैमसन, नीतीश राणा, हार्दिक पांड्या, कृणाल पांड्या, राहुल तेवतिया, यूजी चहल, कुलदीप यादव, वरुण चक्रवर्ती, जयदेव उनादकट, नवदीप सैनी, भुवनेश्वर कुमार, खलील अहमद, दीपक चहर और राहुल चहर।
तो ये मेरी स्क्वाड होगी। अगर इसमें कोई बदलाव हो सकता है तो अगर नटराजन अपने घुटने की सर्जरी के बाद फिट हो जाते हैं, वो खलील की जगह आ सकते हैं। अगर आप जयदेव उनादकट को नहीं खिलाना चाहते तो फिर वहां पर उनकी जगह भी आप नटराजन को ला सकते हैं अगर वो फिट हो जाते हैं। कुलदीप यादव को मैं ज़रूर चाहूँगा कि वो इस सीरीज में Team India के साथ जाएं, क्योंकि इतना बुरा परफॉर्मेंस भी उनका नहीं हुआ है। अगर आप देखो तो उनको रेगुलर चांसेस नहीं मिलते, वन ऑफ मैच में वो फ्लॉप हो जाते हैं, जिससे काफ़ी ज़्यादा स्क्रूटनी उनको मिल रही है। आईपीएल में भी वो रेगुलर नहीं खेलते, तो कुलदीप यादव को मैं चाहूंगा और मेरी यही स्क्वाड होगी। बैट्समैन एक आध कम है, लेकिन अब मनीष पांडे में इन्वेस्ट करने का कोई फायदा नहीं है। आईपीएल भी उनका अच्छा नहीं गया था, जो भी मौके उनको मिले उन्होंने वहां पर अच्छी परफॉर्मेंस नहीं की। तो यहां पर मैं देखना चाहूंगा डेब्यूटांट काफी सारे जाएं, देवदत्त पडिक्कल जाएं, नीतीश राणा जाएं टीम के साथ, राहुल तेवतिया जाएं, ना कि कोई ऐसा प्लेयर जिसमें आप काफी ज्यादा इन्वेस्ट कर चुके हो। ऑलराउंडर्स की बात करें तो दो स्पिन ऑलराउंडर्स आपको यहां पर दिख रहे होंगे, राहुल तेवतिया और कृणाल पांड्या। अब खबर आई थी कि दीपक हुड्डा भी टीम के साथ वहां पर जा सकते हैं, लेकिन क्या कृणाल पांड्या और दीपक हुड्डा को एक साथ आप टीम में रखोगे, वो देखते हुए कि उनकी रिसेंट हिस्ट्री क्या है दोनों के बीच में नहीं बनती और इतना ज्यादा डोमेस्टिक में अच्छा परफॉर्मेंस दीपक हुड्डा ने नहीं दिया है। हाँ, उन्होंने आईपीएल में कुछ अच्छी पारियां खेली, डोमेस्टिक में भी कुछ अच्छी पारी खेली, लेकिन वो कंसिस्टेंसी उनकी परफॉर्मेंस में अभी नहीं है और ऑफ स्पिनर इस टीम में कोई नहीं है। अब Varun Chakravarthy right hand spinner जरूर हैं, लेकिन वो थोड़े मिस्ट्री स्पिनर हैं। मैं पर्सनली चाहूंगा कि Varun Chakravarthy back to back अच्छा आईपीएल करके आ रहे हैं, तो उनको आप जरूर यहां पर देखिए राहुल चहर के साथ और युजवेंद्र चहल के साथ, क्योंकि अगर आपके कुलदीप यादव परफॉर्मेंस नहीं करते और युजवेंद्र चहल की भी परफॉर्मेंस रिसेंट पास्ट में बहुत नीचे गिर गई है, तो वहां पर वरुण चक्रवर्ती आपका एक तुरुप का इक्का हो सकते हैं वर्ल्ड टी ट्वेंटी में, जिसको किसी ने देखा नहीं होगा ज्यादा। आईपीएल में भले ही उनके थोड़ी स्क्रूटनी हो, लेकिन जब इंटरनेशनल क्रिकेट की बात आती है तो ज्यादा वो देखे नहीं गए हैं, तो वहां पर वो एक मिस्ट्री बॉलर बनके आपके लिए काफी ज्यादा कारगर साबित हो सकते हैं। और उसके साथ साथ ये देखना होगा कि क्या हार्दिक पांड्या बॉलिंग करेंगे। अब कुछ लोग कहते हैं कि शिवम दुबे को मौका मिलना चाहिए, लेकिन सिर्फ इसलिए आप किसी को टीम में नहीं रख सकते कि वो 120 125 की रफ्तार से गेंदबाजी कर देते हैं और बल्ला पकड़ लेते हैं। आईपीएल में देखिए उनको नंबर चार पे कितने मौके मिले, उन्होंने कुछ नहीं किया। मेरे हिसाब से he is not good enough to be in Indian team right now. Vijay Shankar के बारे में भी मेरा यही ख्याल है, और जिस तरीके का उनका वर्ल्ड कप 2019 गया था, मुझे नहीं लगता कि टीम उनकी तरफ देखेगी। आप दीपक चहर को as a fast bowling allrounder treat कर सकते हो, शार्दुल ठाकुर को आप कर ही रहे हो सीनियर टीम में जो इंग्लैंड गई हुई है, जिस तरीके की परफॉर्मेंस उन्होंने दी थी, तो नहीं है आपके पास fast bowling allrounder Hardik Pandya के अलावा इस टीम में, तो नहीं है, कोई बात नहीं, आप स्पिन ऑलराउंडर खिलाइए, एक एक्स्ट्रा फास्ट बॉलर नीचे खिला लीजिए, लेकिन ऐसे प्लेयर जो परफॉर्मेंस नहीं देते उनको टीम में प्लीज ना रखिए। अब बात आ जाती है कि टीम का कप्तान कौन होगा, तो मेरे हिसाब से टीम के कप्तान होंगे शिखर धवन, क्योंकि देखिए वही सबसे सीनियर प्लेयर टीम में है।
क्या फास्ट बॉलिंग कप्तान की तरफ आप देखोगे in the name of Bhuvneshwar Kumar? I really don't think so. Hardik Pandya की तरफ भी सिलेक्टर्स एज अ captain नहीं देखेंगे रिगार्डिंग कि उनका कोई भी कैप्टनसी का रिकॉर्ड है ही नहीं पास्ट में। शिखर धवन पहले भी कप्तानी कर चुके हैं, कई जगह डोमेस्टिक में, आईपीएल में भी कप्तानी कर चुके हैं और सबसे सीनियर प्लेयर भी हैं। श्रेयस अय्यर एक बड़े दावेदार जरूर थे, लेकिन जैसे कि आपने गौर किया होगा कि मेरी टीम में श्रेयस अय्यर नहीं है, बिकॉज मुझे नहीं लगता कि कंधे की चोट इतनी जल्दी सही हो जाएगी, सर्जरी से इतनी जल्दी वो ठीक हो जाएंगे और बिना मैच प्रैक्टिस के चार महीने बाद वो सीधे मैदान में एज ए captain नहीं उतर सकते। उनको रेस्ट दीजिए, आपको इतनी बड़ी सीरीज नहीं है, आईपीएल है ही है वर्ल्ड टी ट्वेंटी से पहले, उसमें आप उनको वापस लेकर के आइए, अच्छी खासी मैच प्रैक्टिस भी उनको मिल जाएगी, कंधे की इंजरी की भी कोई दिक्कत नहीं रहेगी और फिर आराम से आप उनको वर्ल्ड टी ट्वेंटी में लेकर के जा सकते हो। तो फिलहाल मेरा मानना है कि शिखर धवन को आप एज ए captain देख सकते हो। तो ये थी इंडियन टीम की एनालिसिस Sri Lanka टूर के लिए मेरी तरफ से। आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में नीचे लिख करके जरूर बताइएगा। और एक छोटी सी चीज, एक छोटी सी अनाउंसमेंट मैं आपके लिए और कर दूं कि मैं इस चैनल पर अब क्योंकि हमारा परिवार धीरे धीरे बढ़ रहा है, इस चैनल पर मैं आप लोगों के साथ वीडियोस बनाना चाहता हूं। तो अगर आप मेरे साथ वीडियो बना के इस चैनल पर फीचर होना चाहते हो, अपनी राय देना चाहते हो, एक कॉन्वर्जेशन में इंगेज होना चाहते हो, क्योंकि मैं चाहता हूं कि ये एक पब्लिक प्लेटफॉर्म बन के रहे, तो अगर आप इसको एक पब्लिक प्लेटफॉर्म बनाना चाहते हो, आप ये नहीं चाहते कि आप किसी जर्नलिस्ट से सवाल पूछो फिर वो उसका जवाब दे ना दे, आप रोज सवाल दो, उनको ट्विटर पर टैग करो, इस तरीके की चीजें अगर आप नहीं चाहते हो तो आप फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मेरे इंस्टाग्राम, मेरे ट्विटर का हैंडल मिल जाएगा, वहां पर आकर के आपको फॉलो नहीं करना है तो कोई बात नहीं, वहां पर आकर के आप सिर्फ मुझको एक मैसेज कर दो या मेरे को टैग करके कोई ट्वीट कर दो कि आप यहाँ पर फीचर होना चाहते हो। उसके बाद हम इंस्टाग्राम लाइव करेंगे और उस इंस्टाग्राम लाइव को हम यहाँ पर यूट्यूब पर अपलोड करेंगे ताकि वो दुनिया के लिए देखे और एक बड़ा पब्लिक प्लेटफॉर्म क्रिकेट का यहाँ पर हम बनाना चाहते हैं। तो फटाफट से आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, नीचे कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए और इंस्टाग्राम या ट्विटर पर आकर के आप अगर फीचर होना चाहते हो, यहाँ पे एक टॉपिक हम चूज करेंगे और उस टॉपिक के बारे में फिर हम बात करेंगे और फिर उस पूरी वीडियो को हम यहाँ पर यूट्यूब पर अपलोड करेंगे ताकि और लोग भी फिर हमारे साथ जुड़ पाए और उस डिस्कशन का हिस्सा बन पाए। तो अगर आप इस चीज में इंटरेस्टेड हो तो प्लीज नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दो। इंस्टाग्राम और ट्विटर पर आकर के आप मुझे फॉलो करना चाहो तो कर लो, या फिर वहां पर ट्वीट कर दो या मुझे कोई डीएम में मैसेज कर दो कि आप ये चीज करना चाहते हो। उसके बाद हम उस चीज को आगे बढ़ाएंगे। लिंक मेरे सोशल मीडिया का आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इस वीडियो के बारे में आपको क्या लगता है ये भी कमेंट बॉक्स में फटाफट से कमेंट करके बता दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। परसों एक बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो आपके लिए आने वाली है, तो उसके लिए भी ट्यून रहिए और लगातार इसी तरह चैनल के साथ बने रहिए।